Hello everyone and welcome to Candid Treat. तो आज हम बनाने वाले हैं momo Manchurian, super spicy and super delicious होने वाला है। तो इसे बनाने के लिए पहले हमें मंचूरियन ग्रेवी बनानी होगी, जिसके लिए आपको दो से तीन टेबलस्पून ऑयल चाहिए। उसे अच्छे से गर्म कर ले। उसके बाद उसमें डालें एक टेबलस्पून गार्लिक, बहुत ही छोटा कटा हुआ, और आधा कटा हुआ प्याज और हाफ़ कटी हुई शिमला मिर्च। इन सभी को हमें सौटे करना है हाई फ्लेम पर चार से पाँच मिनट के लिए, बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना। तो सब्जियों को हल्का सा पकाने के बाद इसमें डालना है two tablespoon soya sauce, one tablespoon vinegar, two to three tablespoon tomato ketchup. और यहाँ मैंने रेड चिली सॉस यूज़ नहीं किया है, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ मैंने मोमो के लिए जो रेड चटनी बनती है जो कि बहुत ही ज़्यादा स्पाइसी होती है, तो तीन से चार टेबलस्पून वो रेड चटनी यूज़ करनी है, जिससे कि momo Manchurian बहुत ही ज़्यादा स्पाइसी बनेगा। अगर आपको स्पाइसी पसंद है, नहीं तो आप थोड़ा सा क्वांटिटी को डिक्रीज़ भी कर सकते हैं। उसके बाद इसे दो से तीन मिनट के लिए पकाना है मीडियम फ्लेम पर। तो आप यहाँ थोड़ा सा सॉल्ट भी ऐड करें अपने टेस्ट के हिसाब से। उसके बाद अगर आपको इसे ग्रेवी वाली बनानी है तो आप थोड़ा सा पानी भी यूज़ कर सकते हैं, बट यहाँ मैंने ड्राई वाली बनाई है तो मैं इसमें पानी यूज़ नहीं कर रही हूँ। और अब इसमें डालना है वेज मोमोज़। तो इसकी रेसिपी अगर आपको देखनी है तो उसकी वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी, उसका लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। और इन वेज मोमोज़ को बनाना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करना और उसकी वीडियो ज़रूर देखना। और बस इसे अब सॉस के साथ अच्छे से मिक्स कर देना है और उसके बाद फ्लेम को ऑफ कर देना है। हमारी वेज momo Manchurian हो गई है रेडी। सो आई होप कि आपको ये रेसिपी पसंद आई हो and thank you so much for watching. और अगर आप फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो देख रहे हैं then do subscribe to my channel. So must try this recipe and see you in the next video.